नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। रिसेंटली ताइवान प्रेसिडेंट गए यूएस विजिट के ऊपर, जिसके कारण जो है वो चीन भड़क सा गया है। सर ये ऐसा क्यों, ताइवान के यूएस विजिट से चीन को क्या घाटा? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, जो चीन जो है ना वो ताइवान के ऊपर अपना हक जताता रहता है। चीन का कहना यह है कि ताइवान जो है उसका एक अभिन्न हिस्सा ही दोनों देशों के बीच जो है वो तनाव की स्थिति है। ताइवान कहता है कि हम संप्रभु हैं, संप्रभु राष्ट्र हैं, लेकिन जो है चाइना जो है हम पे दबाव बना रहा है। चाइना का कहना है ये हमारा अभिन्न हिस्सा है और इसको लेकर अन्य देशों की जो है इसके बीच में प्रतिक्रिया नहीं होनी चाहिए। तो हुआ क्या, यूएस विजिट के ऊपर पहुँची ताइवान के राष्ट्रपति साई और उन्होंने मुलाकात की सबसे पहले वाशिंगटन में अमेरिकी राष्ट्रपति से, और उसके बाद उन्होंने मुलाकात की रिपब्लिकन पार्टी प्रतिनिधि सभा के स्पीकर केविन मैकर्थी से, और दोनों के बीच में द्विदलीय बातचीत हुई। और इसको लेकर जो है वो टेंशन आ गई चाइना में। चाइना ने इसके उपलक्ष्य में जो है वो विमान जो है वो बढ़ा दिए हैं ताइवान देश के ऊपर। ताइवान के ऊपर जो है चाइना ने अपने जहाज़ों की संख्या बढ़ा दी है। क्यों सर? तो ताइवान को जो है चीन के द्वारा पहले ही मना किया गया था कि आप जो है अमेरिकी दौरा नहीं करेंगे। अमेरिकी दौरा को उन्होंने चीन के द्वारा मना किया गया था कि आप नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी ताइवान के राष्ट्रपति जो न, जो है वो अमेरिकी दौरा पे गए। क्यों गए? क्योंकि बुलाया गया था America की तरफ से, और राष्ट्र अमेरिकी राष्ट्रपति की ओर से इन्हें आश्वासन दिया गया है कि आपकी संप्रभुता पे किसी भी प्रकार का कोई भी खतरा नहीं आएगा। अगर आपको याद हो तो पिछले साल जो है वो अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के तत्कालीन अध्यक्ष जो है वो नैन्सी, नैन्सी पेलोसी जो है वो गई थी, ताइवान के दौरा करी थी। उस वक्त भी चाइना जो है वो बहुत ज़्यादा बौखला गया था और चाइना ने बहुत सारे बयान दिए थे कि अगर ताइवान के बीच में कोई कंट्री आती है तो वो हमारा युद्ध की स्थिति देखेगी। उन्होंने कई सारे बयान दिए थे और फिर दोबारा यही स्थिति आई है और इस बार ताइवान के राष्ट्रपति गए हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि इस वक्त जो है ना वो America और चाइना के जो संबंध है वो बिल्कुल ही निम्न स्तर पर, यानी गिरती हुई स्थिति में है। और इस बीच में एक और कलेश ताइवान को लेकर, ये अपने आप में ही कहीं ना कहीं युद्ध की स्थिति पैदा करता है दोनों देशों के बीच में। लड़ाई जो है वो चीन और America के बीच में होगी, और वो किसको लेकर होगी? ताइवान को लेकर।
ताइवान को लेकर, क्योंकि ताइवान के पास इतनी शक्ति नहीं है कि वो अमे चाइना जैसे देशों की जो है वो मार झेल सके। तो America के द्वारा पूरा सपोर्ट किया जा रहा है कि आप टेंशन मत लीजिए, आपकी संप्रभुता को किसी प्रकार का खतरा नहीं होगा। और इसी आश्वासन के चक्कर में जो है वो ताइवान की राष्ट्रपति America गई, वहाँ ने द्विदलीय बैठकें हुई और बहुत सारी बातें हुई। अब इसी बीच जो है वो चाइना ने वहाँ पे जहाज़ बढ़ा दिए हैं, ताइवान के ऊपर हेलीकॉप्टर देख दिखे जा रहे हैं। अगर आपकी जानकारी के लिए एक और चीज़ बता दूँ तो America के भी हेलीकॉप्टर और जहाज़ जो हैं वो ताइवान में स्थित हैं, ताइवान में स्थित हैं। और हो सके तो आने वाले दिनों में जो है दोनों के बीच में क्लेश और ज़्यादा बढ़े, ये तो अब आने वाला दिन ही बताएगा।